जिलाचमबा की तीसा में शिकारी मोड बिहाली मार्क पर आज HRTC की बस पलटने से बालबाल बची हाथसा मोड को काटते वक्त हुआ जब बस के दरवाजे सडक में फस गए गनिमत यह रही कि इस हाथसे में किसी भी प्रगार का नुकसान नहीं हुआ जबकि बस सवारियों से भरी हुई थी और बस में स्कूली बच्चे भी सवार थे जानकारी के अनुसार उक्त मार्क पर सडक तंग होने की वज़े से बस चालकों को सडक का मोड काटने में काफी कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है हरंकी सबाबत बस्यातरी वस्थान ये लोग कई दफा लोकनिर्माण विभाग से सडक की खस्ता हालत को सुधारने की मांग भी कर चुके हैं परन्तु अबे तक लोकनिर्माण विभाग ने सडक की खस्ता हालत को सुधारा नहीं है जिसकारण की आज एक बड़ा हाथसा होते होते टल गया यह बस खटना उस समय हुई जब बिहाली से भंजराडू HRTC की बस सवारियों को लेकर जा रही थी तभी शिकारी मोड से लगबग एक किलोमेटर की दूरी पर पहुँची बस से मोड नहीं काटा गया जिसकारण बस में सवारियात्रियों को बस चालक ने उतार दिया में स्थाने लोगों ने जगटना की वीडियो बना ली चमबा से ओपी शर्मा की रिपोर्ट जिला चमबा की तीसा में शिकारी मोड बिहाली मार्क पराज HRTC की बस पलटने से बाल-बाल बच्ची हाथसा मोड को कारते वक्त हुआ जब बस के दरवाजे सडक में फस गए गनिमत यह रही कि इस हाथसे में किसी भी प्रगार का नुकसान नहीं हुआ जबकि बस सवारियों से भरी हुई थी और बस में स्कूली बच्चे भी सवार थे जानकारी के नुसार उक्त मार्क पर सडक तंग होने की वज़े से बस चालकों को सडक का मोड काटने में काफी कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है हरंकी सबाबत बस्यातरी वस्थान ये लोग कई दफा लोकनिर्माण विभाग से सडक की खस्ता हालत को सुधारने की मांग भी कर चुके हैं परन्तु अभी तक लोकनिर्माण विभाग ने सडक की खस्ता हालत को सुधारा नहीं है जिसकारण की आज एक बड़ा हाथसा होते होते टल गया यह बस घटना उस समय हुई जब बिहाली से भंजराडू हो टीसी की बस सवारियों को लेकर जा रही थी तभी शिकारी मोड से लगबग एक किलोमेटर की दूरी पर पहुँची बस से मोड नहीं काटा गया जिसकारण बस में सवारियात्रियों को बस चालक ने उतार दिया में स्थाने लोगों ने इस घटना की वीडियो बना ली चमबा से ओपी शर्मा की रिपोर्ट नेशन स्पीक्स अब बोलेगा हिंदोस्तान